ऐट ग्रेड कक्षा 6 गणित लेते हैं अध्याय 5 प्रारंभिक आकारों को समझना। तो इसका प्रश्न है, एक रेखा अर्थात लाइन के एक निश्चित भाग को क्या कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। तो रेखा के एक निश्चित भाग को रेखा खंड कहते हैं। उदाहरण दे दीजिए, एक रेखा एल खींच दीजिए, उसमें ए बी दो बिंदु बना दीजिए और लिख देना है रेखा एल का निश्चित भाग ए बी एक रेखा खंड है। इसमें लीजिए संपूर्ण कोण अर्थात कंप्लीट एंगल किसे कहते हैं। तो इसमें जी एक बिंदु बना दीजिए और इस पर तीर लगा दीजिए और ऐसा राउंड इसका कोण बनाने की कोशिश करिए और लिखना है एक ही दिशा में दो ऋजु कोण या चार समकोण घूमने पर एक चक्कर पूरा हो जाता है। इस पूरे चक्कर के लिए कोण एक संपूर्ण कोण कहलाता है। एक चौथाई घूर्णन के लिए कोण का नाम क्या है? तो एक चौथाई घूर्णन के लिए कोण का नाम एक समकोण है। इस, इसका अगला प्रश्न लेते हैं। ऐसी दो दो स्थितियां लिखिए जहां समकोण, न्यून कोण, अधिक कोण और प्रतिवर्ती कोण बन रहे हैं। तो ऐसा लिखना है जी, ऐसी दो स्थितियां जहां समकोण बन रहे हैं, बंद किताब के किनारे और दूसरा दरवाजे के मिलने वाले किनारे। और ऐसी दो स्थितियां जहां न्यून कोण बन रहे हैं तो स्टेपलर और चिमटी। ऐसी दो स्थितियां जहां अधिक कोण बन रहे हैं, खुली हुई किताब और मकड़ी का जाल। ऐसी दो स्थितियां जहां प्रतिवर्ती कोण बन रहे हैं तो इसमें लिख दीजिए अंग्रेजी वी अक्षर के बाहरी कोण और झुकी छत का बाहरी कोण। और इसमें लिख देना है एक सौ, ये प्रश्न दिया है कि निम्न कोणों को चांदे से नापना है और उनके माप लिखिए। तो एक सौ अस्सी, इधर पैंतालीस, इसमें एक सौ बीस और इसको नाप के लिख सकते हैं खुद। और यदि दो रेखाएं परस्पर प्रतिच्छेद करें, उनके बीच का कोण एक समकोण हो तो वे रेखाएं कहलाती हैं। वो रेखाएं क्या कहलाती हैं, इनके बारे में लिखना है। तो यदि दो रेखाएं परिच्छर परस्पर प्रतिच्छेद करें और उनके बीच का कोण एक समकोण हो तो वो रेखाएं एक दूसरे पर लंब कहलाती हैं। अगला प्रश्न है, यदि एक रेखा पर बिंदु ए बी सी इस प्रकार स्थित है कि ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी बराबर तीन सेंटीमीटर, ए सी बराबर आठ सेंटीमीटर, तो निम्न में से कौन सा बिंदु अन्य में दोनों बिंदुओं के बीच कौन सा स्थित है? तो जी ए और सी, ए बी सी बना दी, ए सी किनारे बीच में बी बना दीजिए, ए बी पाँच सेंटीमीटर, बी सी तीन सेंटीमीटर, उनको लिख देना है ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी तीन सेंटीमीटर, ए सी बराबर आठ सेंटीमीटर। ये हो जाएगा पाँच धन तीन सेंटीमीटर। बिंदु ए और सी के बीच स्थित है बी।
अब निम्न के चित्र खींचिए। एक विषमबाहु सम न्यून कोण त्रिभुज, एक विषमबाहु न्यून कोण त्रिभुज ये बना दीजिए। एक विषमबाहु न्यून कोण त्रिभुज ए बी सी बना के तीनों अंदर कर दीजिए। और दूसरा बना दीजिए एक अधिक कोण समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, तो ये जी दूसरा बना हुआ है। इसमें एल एम एन बना दिया है, जिसमें एल एन तथा एल एम ये समद्विबाहु है। और तीसरा है एक विषमबाहु समकोण त्रिभुज, तो इसमें एक्स वाई जेड बना दिया है, जिसमें कोण एक्स समकोण दिखाया गया है। अगला प्रश्न ले लेते हैं, प्रत्येक बहुभुज का नाम लिखिए जी। तो ये पहला है चतुर्भुज, दूसरा है त्रिभुज और तीसरा है इसमें पंचभुज और आखिरी छठवां चौथा है अष्टभुज। अगला प्रश्न है, घड़ी की सुइयों पर स्थित निम्न प्रकार बनाकर कोणों की जांच आर ए टेस्टर द्वारा कीजिए। तो जी इसमें ए दिया है बारह से दो तक जाना, छः से सात तक जाना, दो से पाँच तक जाना और चार से आठ तक जाना। तो ए पर है न्यून कोण, बी में भी न्यून कोण, सी में है समकोण और डी में लिख देना है अधिक कोण। आइए लेते हैं अगला पाठ, अध्याय छः पूर्णांक। तो प्रश्न एक है <clears throat> कि ऋण एक और धन एक के बीच कौन सा पूर्णांक होता है? तो ऋण एक और धन एक के बीच शून्य पूर्णांक होता है। समुद्र तल से 100 मीटर नीचे के लिए उचित चिन्ह होगा। समुद्र तल से 100 मीटर नीचे के लिए उचित चिन्ह ऋण 100 मीटर होगा। तो डैश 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 ऋण चार, ऋण तीन, ऋण दो, ऋण एक और शून्य एक दो तीन चार जैसी संख्याओं के संग्रह को क्या कहते हैं? तो इसी संग ये लिख देना है पूरा और लिख देना है जैसी संख्याओं के संग्रह को पूर्णांकों का संग्रह कहते हैं। शून्य और ऋण आठ संख्या युग में उचित चिन्ह का प्रयोग करते हुए लिखिए। तो शून्य और आठ के बीच में जो ब्रैकेट है इसमें बड़ा का चिन्ह बना दीजिए और लिखना है तो यहाँ लिख भी सकते हैं शून्य बड़ा है ऋण आठ से। इसी का अगला प्रश्न है संख्या धन पाँच और ऋण एक को संख्या रेखा पर निरूपित करना है। तो ये जी शून्य से बाएं तरफ बना दीजिए ऋणात्मक संख्याएं, शून्य से दाहिने तरफ धनात्मक संख्याएं और इधर ऋण एक को, को गोले में कन्वर्ट कर दीजिए और धन पाँच को भी गोले में कन्वर्ट कर दीजिए। ये हो गई संख्या रेखा पर निरूपण। अगला प्रश्न है ऋण एक और धन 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 आठ का मान ज्ञात कीजिए। तो ऋण ए और दूसरा दिया इसी में भूमि तल से पाँच सीढ़ी ऊपर चलने पर फिर वहाँ से तीन सीढ़ी और ऊपर चलने पर भूमि तल से कौन सी सीढ़ी पर पहुँच जाएंगे। तो पहले वाले को लिख दीजिए आ में ऋण एक धन धन आठ अर्थात धन सात अर्थात सात नंबर आज सात आ जाएगा और दूसरे में आ जाएगा धन पाँच, धन धन तीन और ये धन आठ ऊपर की ओर आठवीं सीढ़ी आ जाएगी। तो संख्या रेखा की सहायता से ऋण तीन धन छः का मान ज्ञात कीजिए तो ये जी आ जाएगा, ये संख्या रेखा बना देना है कुछ इस तरह और ये लिख देना है ऋण तीन धन छः अर्थात तीन। प्रश्न आठ है, आप ऋण बारह में से ऋण तीन घटाइए और दूसरा इसी में दिया है ऋण दस का रोज योज्य प्रतिलोम होगा। तो ऋण बारह ऋण ऋण तीन करना है तो जी बन जाएगा ऋण बारह धन तीन और इसका मान आ गया ऋण नौ। और इसके बाद में लिख दीजिए ऋण दस का योज्य प्रतिलोम होगा तो धन दस या दस। इसी का नौवां नंबर प्रश्न है, पचास ऋण ऋण चालीस ऋण ऋण छः का मान ज्ञात कीजिए जी, हल कर दीजिए इसको। तो जो ये ऋण वाले हैं ये धन में बदल जाएंगे तो पचास धन चालीस धन छः जोड़ दीजिए छियानवे आ जाता है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित के विपरीत लिखिए अपोजिट। तो लंबाई में वृद्धि तो इसका उल्टा हो जाएगा लंबाई में कमी। प्रश्न है तीस किलोमीटर दक्षिण दिशा तो तीस किलोमीटर उत्तर दक्षिण उत्तर दिशा। दो सौ छप्पन रुपये की हानि तो हो जाएगा दो सौ छप्पन रुपये का लाभ। और धनात्मक पूर्णांक तो इसका हो जाएगा ऋणात्मक पूर्णांक। धन्यवाद।